नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मैं हूं आपके साथ शिप्रा जैनी। Congress पार्टी के लिए देश में मुश्किल का दौर चल रहा है। उत्तर प्रदेश चुनाव में हार के बाद अब गुजरात विधानसभा और साथ ही हिमाचल विधानसभा चुनाव करीब हैं, लेकिन Congress नेता राहुल गांधी ने एक बार फिर विदेश की उड़ान भर ली है। जी हां, खबर ये सामने आ रही है कि राहुल गांधी अब इन चुनावों से पहले यूरोप में छुट्टियां मनाने के लिए चले गए हैं। आपको ये बता दें कि इससे पहले भी जब देश में उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड समेत पांच राज्यों में विधानसभा चुनाव थे, उससे ठीक पहले राहुल गांधी लंदन गए थे और लंदन में वो कई दिनों की छुट्टियां मनाकर वापस लौटे थे, जिसके बाद वो चुनावों में बयानबाजी का दौर शुरू हुआ। लेकिन एक बार फिर से कुछ ऐसी ही तस्वीर दिखाई दे रही है। आपको ये बता दें कि Congress पार्टी के नेता राहुल गांधी अगले महीने तेलंगाना के दो दिवसीय दौरे पर जाएंगे। गुजरात और हिमाचल प्रदेश के चुनाव करीब आ रहे हैं, इससे पहले वो गर्मी की छुट्टियां मनाने के लिए विदेश रवाना हो गए हैं। इस तरीके की खबरें सामने आई हैं, ये तमाम मीडिया रिपोर्ट्स दावा कर रही हैं। हालांकि Congress पार्टी की ओर से अभी तक कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट इस पूरी खबर पर इन तमाम मीडिया रिपोर्ट्स पर सामने नहीं आया है, लेकिन सवाल एक बार फिर से ये उठ रहा है कि आखिर चुनावों से पहले छुट्टियां जरूरी क्यों हैं? आखिर चुनावों से पहले Congress पार्टी के ये वरिष्ठ नेता और Congress की अंतरिम अध्यक्ष Sonia Gandhi के बेटे राहुल गांधी विदेश यात्रा पर क्यों निकल जाते हैं? आखिर विदेश में छुट्टियां इतनी जरूरी क्यों हैं? तमाम सवाल जो हैं वो सोशल मीडिया यूजर्स भी उठा रहे हैं और सवाल ये भी लगातार उठते रहे हैं कि क्या चुनावों से ठीक पहले राहुल गांधी के विदेश यात्रा का मतलब ये है कि चुनावों में जो पैसा लगाया जाना है, क्या वहां से पैसा आ रहा है? ये साफ सवाल जो है राहुल गांधी और Congress पार्टी से सोशल मीडिया यूजर्स पूछ रहे हैं। इसके अलावा तमाम जो विपक्षी दल हैं वो भी लगातार निशाना साधते रहे हैं कि आखिर इस तरीके से चुनावों से ठीक पहले राहुल गांधी छुट्टियों पर क्यों जाते हैं और अब एक बार फिर यूरोप की वो उड़ान भर चुके हैं। हालांकि चीन और तमाम देश विरोधी जो ताकतें देश को तोड़ने का काम कर रही हैं, उनके साथ जिस तरीके से Congress पार्टी की साठगांठ रही है, तो क्या किसी तरीके का कोई फंड बटोरने के लिए राहुल गांधी वहां जाते हैं? क्या कोई टूल किट तैयार करने के लिए चुनावों से पहले जाते हैं? लेकिन हम ये देख रहे हैं कि उस टूल किट का कोई असर देश में नहीं हो रहा है, क्योंकि Congress पार्टी लगातार देश में बिखरती जा रही है। चुनाव से पहले इन विदेश दौरों का भी कोई असर नहीं हो रहा है, क्योंकि लगातार Congress पार्टी की हार एक के बाद एक तमाम राज्यों में हो रही है और ठीक इससे पहले राहुल गांधी जो लंदन गए थे, वहां पांच राज्यों में देश में चुनाव थे, लेकिन वो तमाम चुनावी दौरे छोड़कर विदेश रवाना हो गए थे और ऐसे में राहुल गांधी और Congress पार्टी पर विपक्ष ने कई सवाल उठाए थे कि क्या कोई टूलकिट तैयार करने के लिए राहुल गांधी विदेश गए हैं या फिर चुनावों के बीच राहुल गांधी को उनकी नानी याद आ गई है इसलिए वो विदेश गए हैं। ये तमाम सवाल थे जो विपक्षी पार्टियों की ओर से उठाए गए थे। BJP ने खासतौर पर राहुल गांधी पर निशाना साधा था, लेकिन एक बार फिर इस तरीके की मीडिया रिपोर्ट सामने आ रही है कि चुनाव से ठीक पहले राहुल गांधी अब विदेश रवाना हो गए हैं। हालांकि Congress पार्टी कौन कौन सी चुनौतियों से जूझ रही है, इसका अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि Congress पार्टी के तमाम वरिष्ठ नेता उत्तर प्रदेश से लेकर उत्तराखंड, राजस्थान और तमाम राज्यों में कहीं ना कहीं अपनी ही पार्टी से नाराज चल रहे हैं और सबसे बड़ा घमासान गुजरात विधानसभा चुनाव में इससे ठीक पहले हम देख रहे हैं जिस तरीके से हार्दिक पटेल जो कि Congress पार्टी के नेता हैं, जो कि गुजरात Congress के कार्यकारिणी अध्यक्ष हैं, लेकिन वो खासा नाराज हैं। उन्होंने Congress नेतृत्व पर सवाल उठाया है। तो ऐसे में आ, कहीं ना कहीं पार्टी को संभालने के बजाय, पार्टी की जो नेतृत्व है उसे ठीक करने के बजाय, उस पर आत्ममंथन करने के बजाय जिस तरीके से ये विदेशों में छुट्टियां मनाई जा रही हैं, आखिर विदेशों में छुट्टी मनाने का मकसद क्या है, ये सवाल हर किसी के जहन में एक बार फिर से उठ रहा है, क्योंकि पार्टी चुनौतियों से घिरी हुई है। लेकिन राहुल गांधी की इस महीने एक बार फिर जो विदेश यात्रा है वो हुई है, तो ऐसे में जाहिर तौर पर सवाल Congress पार्टी पर खड़ा हो रहा है। और Congress पार्टी जो देश के पांच राज्यों में विधानसभा चुनाव हुए हैं, उसमें जिस तरीके से राहुल गांधी जब चुनावों में कहीं ना कहीं रैलियां करने का वक्त था, जब जनता के बीच पहुंचकर ये बताने का वक्त था कि Congress पार्टी का शासनकाल कैसा रहा, आखिर Congress पार्टी ने क्या किया क्या नहीं किया, लेकिन उस वक्त वो कहीं ना कहीं विदेश में जो छुट्टियां मना रहे थे उसका खामियाजा इस तरीके से भुगतना पड़ा कि देश के पांच राज्यों में Congress पार्टी पूरी तरीके से धराशायी हो गई। उत्तर प्रदेश से लेकर उत्तराखंड, गोवा, मणिपुर और Punjab में जहां Congress पार्टी सत्ता में थी, वहां की सत्ता से भी हाथ धो बैठी। तो इस तरीके से खामियाजा भी भुगतना पड़ रहा है, लेकिन छुट्टियां कम नहीं हो रही है। और एक बार फिर गुजरात और हिमाचल विधानसभा चुनावों का बिगुल फूक चुका है, क्योंकि चुनावी रैलियों का दौर कहीं ना कहीं शुरू हो चुका है और उससे ठीक पहले राहुल गांधी यूरोप रवाना हो गए हैं और किस मकसद से गए हैं ये सवाल अभी भी बना हुआ है। राहुल गांधी का विदेश में क्या प्लान है, वो आखिर क्या गर्मी की छुट्टियां मनाने के लिए गए हैं या फिर किसी और मकसद से गए हैं, या फिर चुनावों से पहले कोई टूलकिट तैयार करने के मकसद से वो विदेश गए हैं, इस पर भी कहीं ना कहीं सस्पेंस बरकरार है, क्योंकि इस तरीके की चीजें हमें लगातार देखने को मिली हैं कि जब जब राहुल गांधी की विदेश यात्राएं हुई हैं, कहीं ना कहीं इस तरीके की घटनाएं सामने आई हैं। तो ऐसे में सवाल अब सोशल मीडिया यूजर्स ये भी पूछ रहे हैं। आपको ये बता दें कि बीते पांच महीने में ये राहुल गांधी की दूसरी यात्रा है और इससे पहले वो दिसंबर 2021 में लगभग एक महीने के लिए विदेश यात्रा पर गए थे। और इससे पहले शनिवार को राहुल गांधी ने राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ और केंद्र सरकार पर सवाल भी उठाए थे। उन्होंने ये भी कहा था कि सभी संस्थान जो हैं वो आरएसएस के कब्जे में हैं। इस तरीके की बयानबाजी वो करते रहे हैं, लेकिन अब वो चूंकि विदेश रवाना हो गए हैं तो अब राहुल गांधी का कोई बयान नहीं आएगा क्योंकि वो विदेश दौरे पर निकले हैं। लेकिन उनका विदेश दौरा हमेशा से ही सियासी खेमे में चर्चा का विषय रहा है और एक बार फिर से कहीं ना कहीं चर्चा जो है उनके विदेश दौरे को लेकर बनी हुई है। आखिर विदेश दौरे का मतलब क्या है, आखिर किस मकसद से राहुल गांधी विदेश दौरे पर निकलते हैं चुनाव से ठीक पहले? हालांकि राहुल गांधी जिस तरीके से विदेश में छुट्टियां बिताने के लिए निकल पड़ते हैं उसको लेकर कहीं ना कहीं BJP भी लगातार उन पर निशाना साधती रही है और BJP सांसद तेजस्वी सूर्य की ओर से हाल ही में एक बयान भी सामने आया था जिसमें उन्होंने ये कहा था कि विदेश मामले में राहुल गांधी का ज्ञान उनके विदेश यात्रा और छुट्टियों तक सीमित ही है। इसके अलावा उन्हें विदेश नीति के बारे में कोई जानकारी नहीं है। राहुल गांधी को विदेश यात्रा से जब समय मिलता है तब वो संसद आते हैं और संसद में जो मन में आता है बोल के चले जाते हैं। इस तरीके से तेजस्वी सूर्य उन्हें टारगेट कर चुके हैं। तो कहीं ना कहीं राहुल गांधी के जो बयान हैं, जिस तरीके की वो बयानबाजी करते हैं, जिस तरीके के वो ट्वीट करते हैं, हमेशा से ही सुर्खियों में रहे हैं। लेकिन सियासी खेमों में उनकी ये विदेश में बिताई छुट्टियां भी बेहद चर्चा का विषय बनी रहती हैं, क्योंकि चुनावों से ठीक पहले विदेश यात्रा पर जाना या विदेश में छुट्टियां बिताने के लिए जाना, ये अपने आप में कहीं ना कहीं बड़ा सवाल खड़ा करता है कि आखिर किस मकसद से राहुल गांधी चुनावों से ठीक पहले वहां पहुंचते हैं। क्या पार्टी के लिए वो पैसा इकट्ठा करने के लिए वहां जाते हैं, क्या फिर वो पैसा लेकर यहाँ चुनाव में पार्टी में लगाते हैं? ये तमाम सवाल हैं जो कहीं ना कहीं लोगों के जहन में हैं, जो लगातार Congress पार्टी जिन सवालों में घिरती रही है। और एक बार फिर चूंकि ये खबर सामने आई है कि इन चुनावों से ठीक पहले दरअसल राहुल गांधी यूरोप की उड़ान भर चुके हैं, तो एक बार फिर वो विदेश यात्रा पर हैं, लेकिन अगले महीने उन्हें तेलंगाना के दो दिवसीय दौरे पर जाना है। Congress पार्टी के लिए इतनी ज्यादा चुनौतियां बढ़ चुकी हैं कि जिन राज्यों में सत्ता पर Congress पार्टी है अब वो भी एक के बाद एक खिसकते नजर आ रहे हैं। यानी कुल मिलाकर Congress का नेतृत्व नहीं संभल रहा है, Congress नहीं संभल रही है, लेकिन राहुल गांधी की छुट्टियां कम होने का नाम नहीं ले रही है। लेकिन आखिर इन छुट्टियों का मकसद क्या है, ये सवाल अभी भी सवाल ही बना हुआ है। फिलहाल आपके इस पूरे मामले पर क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।